नमस्कार प्यारे साथियों, RPMBRIDGE YouTube channel में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। चलिए Hindi की एक नई श्रृंखला के साथ हम आपके सामने उपस्थित हैं। तो चलिए बिना देरी किए हुए श्रृंखला की शुरुआत करते हैं। जैसे कि आप अपनी स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे, आज का जो आपका टॉपिक है वो उत्तर प्रदेश पुलिस, उत्तर प्रदेश एसआई, एमपीएसआई, आरओ, एआरओ के एग्ज़ाम के लिए जो Hindi का टॉपिक रहता है उसके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण श्रृंखला होने वाली है। तो वीडियो में आप लोग अंत तक बने रहिएगा, वीडियो को आपको पूरा देखना है, इसके बिल्कुल नहीं करना है। तो चलिए श्रृंखला की शुरुआत करते हैं। आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। जिन लोगों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे कि कोई भी नई वीडियो अपलोड होते ही नोटिफिकेशन पहुंच सके आप तक और उस नोटिफिकेशन पर क्लिक करके आप पूरा वीडियो अंत तक देख सकते हैं। तो चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं बिना देरी किए हुए। पहला क्वेश्चन आपके सामने है कि सिर से पानी गुजर जाना मुहावरे का उपयुक्त अर्थ बताइए। तो प्यारे साथियों, आपको बताना है कि सिर से पानी गुजर जाने मुहावरा जो है उसका उपयुक्त अर्थ क्या हो क्या होगा। गहरे पानी में स्थान रखना, या फिर सहनशीलता की सीमा टूट जाना, या फिर अच्छी प्रकार से सिर धोना, या फिर डूबने से बच जाना। तो प्यारे साथियों, क्वेश्चन नंबर फर्स्ट का जो आपका राइट आंसर हो जाएगा वो आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी कि सहनशीलता की सीमा टूट जाना। यानी कि जैसे हमने हम लोग आपस में नहीं बोलते हैं कि अब जो है आ, हद हो रही है या पानी सिर से ऊपर हो रहा है, यानी कि जो उम्मीद होती है, जो किसी कार्य करने की जो लिमिट होती है उससे आप बाहर जा रहे हैं, लिमिट क्रॉस कर रहे हैं, तो उस चीज़ को हम लोग बोलते हैं कि पानी जो है वो सर से ऊपर हो रहा है, यानी कि सहनशीलता की जो सीमा है उसको आप क्रॉस कर रहे हैं। तो चलिए फर्स्ट का आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर दूसरा। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर दो की तरफ। अक्ल पर पत्थर पड़ना मुहावरे का सही अर्थ है क्या होगा? मूर्ख बन जाना, या फिर बुद्धि भ्रष्ट होना, या फिर बेफिक्र होना, या फिर अपमानजनक बात करना। <clears throat> तो प्यारे साथियों, अक्ल पर पत्थर पड़ना यानी कि बुद्धि भ्रष्ट, अक्ल पर पत्थर पड़ना इसका मतलब होता है कि बुद्धि भ्रष्ट होना। तो ऑप्शन नंबर तीसरा इस प्रश्न का बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा प्यारे साथियों। चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर तीन की तरफ। अंडे सेना मुहावरे का अर्थ है। प्यारे साथियों, ये बहुत ही महत्वपूर्ण है। राजस्व लेखपाल के यानी कि राजस्व निरीक्षक में ये आपका पूछा जा चुका क्वेश्चन है। पूरी श्रृंखला में हमने पचास क्वेश्चन लिए हैं, कोई भी क्वेश्चन ऐसा नहीं है जो आपके एग्जाम में कहीं ना कहीं ना पूछा जा चुका हो। बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन यहाँ पर हमने लिए हैं, टॉप फिफ्टी क्वेश्चन। तो चलिए, अंडे सेना मुहावरे का अर्थ है कि मुर्गी का चूजा के ऊपर बैठना, स्वावलंबी होना, स्वार्थ सिद्ध करना, या फिर घर में बेकार बैठना। तो प्यारे साथियों, जैसे कि आप लोग समझ गए होंगे क्वेश्चन नंबर तीन का सही आंसर क्या रहने वाला है कि घर में बेकार बैठना, यानी कि घर में पड़े रहना, किसी कोई भी काम ना करना। चलिए आगे बढ़ आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर चार की तरफ।
जूतम पैजार मुहावरे का अर्थ है, तो आपको बताना है कि जूतम पैजार जो मुहावरा है उसका अर्थ क्या होता है। लड़ाई झगड़ा करना, या फिर लूट मचाना, या फिर छीना झपटी करना, या फिर किसी वस्तु की बहुतायत। तो प्यारे साथियों क्वेश्चन नंबर चार के लिए जो आपका राइट आंसर हो जाएगा वो ऑप्शन नंबर ए, यानी कि लड़ाई झगड़ा करना। चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर पाँच की तरफ। अकेला चना भाग नहीं फोलता का अर्थ है, तो आपको बताना है कि अकेला चना भाग नहीं फोलता इसका अर्थ क्या है। एक चना किसी काम का नहीं है, एक चना शक्तिहीन होता है, अकेला व्यक्ति शक्तिशाली नहीं होता, एक चने से भूख नहीं मिटती है। तो प्यारे साथियों बिल्कुल अकेला चना भाग फोलने का मतलब ये है कि अकेला व्यक्ति शक्तिशाली नहीं होता। यूनिटी is strength वाली कंडीशन है कि अगर आप लोग जो हैं वो यूनिटी है, एकता है, तो बड़ा से बड़ा कार्य भी आप सामने वाले किसी भी पर्सन या किसी भी काम को कर सकते हैं, लेकिन अकेला व्यक्ति के लिए वो असंभव होता है। तो ऐसे काम को हमें एक साथ मिलकर करना चाहिए। तो क्वेश्चन नंबर पाँच का जो राइट आंसर हो जाएगा प्यारे साथियों ऑप्शन नंबर सी कि अकेला व्यक्ति शक्तिशाली नहीं होता है। चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर छः की तरफ। बांझ क्या जाने प्रसव की पीड़ा, बांझ का बांझ क्या जाने प्रसव की पीड़ा, इस मुहावरे का सही अर्थ होगा दूसरों का दुख दर्द नहीं समझना, सहानुभूति नहीं दिखाना, या फिर संतानहीन होना, या फिर जिस पर बीतती है वही जानता है। ये आपको बताना है कि इस प्रश्न का क्या सही उत्तर होगा। तो प्यारे साथियों बिल्कुल बांझ क्या जाने प्रसव की पीड़ा, यानी कि जिस व्यक्ति पर जो मुसीबत होती है वो वही जानता है, उस मुसीबत को दूसरा व्यक्ति बयां नहीं कर सकता या दूसरा व्यक्ति उसके बारे में अंदाज़ा नहीं लगा सकता। तो जिस पर जो दुख होता है वो वही अच्छे से समझ पाता है, दूसरा उस चीज़ को डिफाइन नहीं कर सकता। चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सात की तरफ। कान का कच्चा होना मुहावरे का अर्थ है <clears throat> बहरा होना, या फिर सुनी सुनाई बातों पर विश्वास करना, या फिर सभी पर अविश्वास करना, या फिर कम सुनाई देना। तो प्यारे साथियों कान का कच्चा होने का मतलब है कि सुनी सुनाई बातों पर विश्वास कर लेना, यानी कि किसी व्यक्ति ने कुछ किसी से कुछ भी अगर किसी दूसरे के बारे में कह दिया और उसने मान लिया, यानी कि कान का कच्चा, यानी कि वो दू, दूसरे की सुनी सुनाई बातों पर विश्वास करना, यानी कि कान का कच्चा होना। तो क्वेश्चन नंबर सात के लिए जो राइट आंसर हो जाएगा वो आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर दूसरा। चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर आठ की तरफ। खिचड़ी पकाना मुहावरे का अर्थ है, तो आपको बताना है कि खिचड़ी पकाना जो मुहावरा है उसका अर्थ क्या है। भोजन बनाना, चावल दाल मिलाकर बनाना, किसी षड्यंत्र की तैयारी करना, या फिर किसी के लिए खाना पकाना। तो प्यारे साथियों बिल्कुल इस प्रश्न का एकदम से सही उत्तर हो जाएगा किसी षड्यंत्र की तैयारी करना, यानी कि खिचड़ी पकाना। यानी कि हम लोग आपस में नहीं बोल देते कि क्या खिचड़ी पका रहे हो, कहने का मतलब कि आपस में किस चीज़ को डिस्कस कर रहे हो, क्या प्लान है। चलिए तो आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर आठ के लिए राइट आंसर हो जाएगा option number C. Next question number नौ, नीम हकीम खतरे का जान का अर्थ है, तो आपको बताना है कि नीम हकीम खतरे जान, इसका अर्थ क्या है। अल्प ज्ञान हानिकारक होता है, नीम के कड़वेपन का ज्ञान होना, नीम का प्रयोग हकीम द्वारा करना, उक्त में से कोई नहीं। तो प्यारे साथियों बिल्कुल इसका मतलब ये है कि नीम हकीम खतरे की जान मतलब अल्प ज्ञान जो है वो हानिकारक होता है, कम ज्ञान में अधिक ज्ञान का दिखावा करना, तो ये चीज़ गलत है।
तो क्वेश्चन नंबर नौ के लिए जो आपका राइट आंसर हो जाएगा प्यारे साथियों वो आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर दस की तरफ। पौ बारह होना मुहावरे का सही अर्थ है। क्या सही अर्थ होगा कि सब तरह की सुख सुविधाओं का होना, उपद्रव करना, पलायन कर जाना या फिर प्रयासरत करना। तो प्यारे साथियों बताइए इस प्रश्न का सही उत्तर क्या होगा। पौ बारह का मतलब होता है कि सभी सुख सभी तरह की सुख सुविधाओं का होना। तो क्वेश्चन नंबर दस के लिए ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही उत्तर होगा प्यारे साथियों। चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर ग्यारह की तरफ। सब्ज बाग दिखाना मुहावरे का अर्थ है बाग में घूमने जाना, साग सब्जी पैदा करना, प्रलोभन देना या फिर भयभीत करना। तो प्यारे साथियों इस प्रश्न का बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा आपका प्रलोभन देना यानी कि लालच देना। तो क्वेश्चन नंबर ग्यारह आपका बहुत ही महत्वपूर्ण है, UPSI के एग्जाम में ये पूछा जा चुका है, दो हज़ार पूछा हुआ क्वेश्चन है प्यारे साथियों, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो आपको याद रखना कि सब्ज बाग दिखाना का मतलब होता है प्रलोभन देना यानी कि लालच देना। चलिए आगे बढ़ते हैं। खुदा गंजे को नाखून ना दे लोकोक्ति का अभिप्राय है। क्या अभिप्राय है कि छोटे आदमी का प्रेम अस्थिर होता है, लज्जित होकर दूसरे पर क्रोध न निकालें, एक दोष पहले से तथा दूसरा दोष और आ गया, अत्याचारी को शक्ति नहीं मिलना चाहिए। तो प्यारे साथियों बिल्कुल इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर चौथा कि एक तो वो पहले से ही अत्याचारी था, ऊपर से उसको शक्ति और दे दी जाए तो फिर वो नाश ही करेगा। तो क्वेश्चन नंबर बारह के लिए राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर चौथा। चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर तेरह की तरफ। कभी नाव गाड़ी पर कभी गाड़ी पर नाव लोकोक्ति का सही आशय है। क्या सही आशय है? संघर्ष होना, एक दूसरे की सहायता करना, भलाई करना या एक से स्वभाव वाले होना। तो प्यारे साथियों क्वेश्चन नंबर तेरह का जो राइट आंसर हो जाएगा वो आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर दूसरा, यानी कि जिसमें लिखा हुआ है एक दूसरे की सहायता करके, बिल्कुल सही बात है। तो ऑप्शन नंबर तेरह के लिए राइट हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। चलिए आगे बढ़ते हैं। उड़ती चिड़िया के पंख गिनना मुहावरे का अर्थ सही अर्थ होगा अनुभवी होना, वाक्चतुर होना, प्रतिभाशाली होना या फिर असंभव कार्य करना। तो बिल्कुल प्यारे साथियों जैसे कि आप लोग मुहावरा को पढ़ के ही समझ गए होंगे, उड़ती चिड़िया के पंख गिनना मतलब असंभव कार्य को करना। तो प्यारे साथियों क्वेश्चन नंबर चौदह के लिए राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर चौथा। चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर पंद्रह की तरफ। नक्कार खाने में तूती की आवाज़ मुहावरा का अभिप्राय है। क्या अभिप्राय है? तूती की आवाज़ सबसे ऊंची होती है, नक्कार खाने में तूती नहीं बोलती, नकारे लोगों को सर्वत्र तूती बोलती रहती है या समर्थ व्यक्ति के सामने असमर्थ व्यक्ति का प्रभाव नहीं पड़ता। हाँ तो बिल्कुल सही बात है प्यारे साथियों, अगर कोई पैसा वाला व्यक्ति है और उसके सामने अगर गरीब व्यक्ति आ जाए तो उसकी एक न चलने वाली है। तो आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर पंद्रह के लिए ऑप्शन नंबर चौथा। चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सोलह की तरफ। आंख के अंधे नाम नयनसुख का सही अर्थ है। क्या सही अर्थ है प्यारे साथियों? गुणों के विरुद्ध नाम का होना या बुद्धिहीन किंतु पर्याप्त धन, या फिर अंधा आदमी प्रायः गुणवान होता है, या फिर एक आंख के अंधे को भी सभी सुखद अनुभव हो सकते हैं। तो प्यारे साथियों आपको बताना है कि क्वेश्चन नंबर सोलह के लिए सही उत्तर क्या होगा। तो प्यारे साथियों क्वेश्चन नंबर सोलह के लिए सही, सही उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए, यानी कि आंख के अंधे नाम नयन सुख, यानी कि गुणों के विरुद्ध नाम का होना। जैसे कि अगर किसी से कहा जाए कि सामने वाले व्यक्ति का नाम लाखन सिंह है तो क्या उसके लाख सिंह है? बिल्कुल नहीं, यानी कि नाम तो है लाखन सिंह और सिंह नहीं है एक भी। तो क्वेश्चन नंबर सोलह के लिए राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सत्रह की तरफ। चिकना घड़ा होना मुहावरे का सही अर्थ है, तो आपको बताना है कि चिकने घड़े होने मुहावरे का सही अर्थ क्या है। चिकना चुपड़ा होना, समृद्ध होना, निर्लज्ज होना या मधुर भाषी होना। तो प्यारे साथियों क्वेश्चन नंबर सत्रह के लिए आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि निर्लज्ज होना। चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर अठारह की तरफ। मुहावरे का प्रयोग वाक्य के अंतर्गत होता है, यानी कि मुहावरे का प्रयोग जो है वो वाक्य के अंतर्गत होता है और लोकोक्ति का पूर्ण वाक्य, लोकोक्ति पूर्ण वाक्य होती है। यह कथन है सही है, गलत है, या कथन का प्रथम अंश सही है या कथन का अंतिम अंश सही है। तो प्यारे साथियों जो आपकी क्वेश्चन में भाषा लिखी गई है वो एकदम से सही है, तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए। चलिए क्वेश्चन नंबर अठारह बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो याद रखना है प्यारे साथियों, ये आपका एनटी के एग्जाम में पूछा गया है। चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर उन्नीस की तरफ बिना देरी किए हुए। इस वाक्यांश में निर्मम अर्थ समाहित है। निर्मम का अर्थ क्या है? क्रूर हृदय वाला व्यक्ति, ममता शून्य हृदय वाला व्यक्ति, संवेदन शून्य व्यक्ति या फिर दया रहित व्यक्ति। तो क्वेश्चन नंबर उन्नीस के लिए जो आपका राइट आंसर रहना है प्यारे साथियों वो आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर दूसरा। इस प्रश्न का बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा ममता शून्य हृदय वाला व्यक्ति। चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर बीस की तरफ। समय के अनुसार काम करना चाहिए अर्थ की बोधक लोकोक्ति है। क्या लोकोक्ति है? यानी कि बात यह है कि समय से का समय के अनुसार काम को करना चाहिए, यानी कि जैसी वह व्यवहार पीठ तब तैसी दी जाए। तो इस प्रश्न का बिल्कुल सही उत्तर हो जाए, यानी कि जब जिस समय, जब भी जिस टाइम भी जैसा समय चल रहा है समय के हिसाब से चलना चाहिए। अगर आप समय के विरुद्ध चलते हैं तो कहीं ना कहीं आपको कठिनाई होने वाली है। तो वही क्वेश्चन में कहा जा रहा है कि समय के अनुसार चलना चाहिए, जो समय की मांग है उसके अकॉर्डिंग हमें चलना चाहिए। तो इसका मतलब होगा कि जैसी बह बहार पीठ तब तैसी दी जाए। तो क्वेश्चन नंबर बीस के लिए राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। दांत <clears throat> दांत गड़ा दिए का अर्थ है प्यारे साथियों, क्या अर्थ है तो बताना है। दांत गड़ा दिए का किसी वस्तु को गलत ढंग से पा गलत ढंग से पाने की गहरी चाह, दूसरे की वस्तु देखकर ललचा जाना, दूसरे की वस्तु चुराने की चेष्टा करना, धोखे से दूसरे की वस्तु लेना। तो प्यारे साथियों आपको बताना है कि इस प्रश्न का सही उत्तर क्या होगा। विकल्प आपके सामने दिए गए हैं, तो जल्दी से बताइए कि इस प्रश्न का सही उत्तर क्या रहने वाला है।
तो प्यारे साथियों कमेंट करके एक साथ आपको कमेंट करना है कि इस प्रश्न का सही उत्तर क्या रहने वाला है। तो इस प्रश्न का बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर दूसरा। इस प्रश्न का बिल्कुल सही उत्तर रहने वाला है प्यारे साथियों कि दूसरे की वस्तु को देखकर ललचा जाना। तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा प्यारे साथियों आपका ऑप्शन नंबर दूसरा। चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन में बिना देरी किए हुए। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, चांद पर थूकना मुहावरे का आशय है। चांद पर थूकना यानी कि असंभव काम करना, निरर्थक काम करना, सौंदर्य का अनादर करना, सम्माननीय का अनादर करना। तो प्यारे साथियों चांद पर थूकना, जैसे कि आप मुहावरे को पढ़ के ही आपके लग रहा होगा कि भाई ये काम संभव नहीं है, यानी कि असंभव काम को करना। चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर तेईस की तरफ। बेटा समय के रहते ना पढ़े तो भविष्य में पूरी, भविष्य में बुरी तरह पछताओगे। वाक्य में बुरी तरह पछताओगे के स्थान पर यह मुहावरा आ सकता है। अंगोर अंगारों पर लोटोगे, आठ आठ आंसू रोगे, अचरा पसारोगे या फिर कुएं में गिरोगे। तो आपको बताना है प्यारे साथियों इस प्रश्न का सही उत्तर क्या होगा। तो जैसे कि आपको कथन के पढ़ के लग रहा होगा कि आठ आठ आंसू रोना मतलब बुरी तरह पछताना। तो प्रश्न क्वेश्चन तेईस का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर दूसरा। चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर चौबीस की तरफ। नियम के विरुद्ध कार्य करने का अर्थ है। नियम के विरुद्ध कार्य करना अर्थ के अनुकूल सही मुहावरा है कि सूरज को दिया दिखाना, उल्टी गंगा बहाना, दाई से पेट छुपाना या नौ दो ग्यारह हो जाना। तो नियम के विरुद्ध कार्य करना मतलब प्यारे साथियों उल्टी गंगा बहाना, यानी कि ऑप्शन नंबर दूसरा इस प्रश्न का बिल्कुल सही उत्तर होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर पच्चीस की तरफ। इनमें एक लोकोक्ति है। इनमें एक लोकोक्ति है क्या? अंगूठा दिखाना, अंधा होना, ऊंट के मुंह में जीरा या फिर इधर उधर की हाँकना। तो प्यारे साथियों क्वेश्चन नंबर पच्चीस के लिए आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि ऊंट के मुंह में जीरा। चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर छब्बीस की तरफ। कलम तोड़ना मुहावरे का अर्थ है सही लिखना, अच्छा लिखना, ज़्यादा लिखना या बेकार लिखकर प्रायश्चित करना। तो प्यारे साथियों यानी कि कलम तोड़ने का मतलब है अच्छा लिखना। तो इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा अच्छा लिखना। जैसे कि आम भाषा में बोल दिया जाता है कि भाई उसने तो कलम ही तोड़ दी। कलम ही तोड़ने का मतलब ये नहीं कि कलम तोड़ दी, नहीं, उसने इतना अच्छा लिख दिया कि बहुत ही ज़्यादा अच्छा लिख दिया। तो चलिए क्वेश्चन नंबर सत्ताईस की तरफ। जूतियों में दाल बांटना मुहावरे का सही अर्थ है दुखी होना, अपमान करना, चापलूसी करना या फिर लड़ाई झगड़ा हो जाना। तो प्यारे साथियों बताइए क्वेश्चन नंबर सत्ताईस के लिए सही उत्तर क्या रहने वाला है। तो क्वेश्चन नंबर सत्ताईस के लिए सही उत्तर होगा आपका ऑप्शन नंबर डी, लड़ाई झगड़ा हो जाना। चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस की तरफ। घड़ों पानी भरना मुहावरे का सही अर्थ है। तो आपको बताना है कि घड़ों पानी भरना मुहावरे का सही अर्थ क्या होगा। नहाना, कांपना, लज्जित होना या फिर सर्दी लगना, यानी कि घड़ों पानी भरना मतलब लज्जित होना। तो क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस के लिए राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। चलिए आगे बढ़ते हैं तीस की तरफ। जहां ना पहुंचे रवि वहां पहुंचे कवि, बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है।
क्वेश्चन नंबर उनतीस, तो बताइए प्यारे साथियों कि क्वेश्चन नंबर उनतीस के लिए राइट आंसर क्या होगा। तो कुछ चलिए मिलवाते हैं प्रश्न के सही उत्तर से। क्वेश्चन नंबर उनतीस के लिए राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि कवि बहुत कल्पनाशील होते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर तीस की तरफ। प्यारे साथियों, बहुत ही महत्वपूर्ण श्रृंखला रहने वाली है उत्तर प्रदेश पुलिस, उत्तर प्रदेश एसआई, आरओ और एआरओ और समीक्षा अधिकारी के एग्जाम के लिए। तो आप लोग अंत तक बने रहिएगा, वीडियो आपको पूरा देखना, बहुत ही इंपॉर्टेंट श्रृंखला होने वाली है आप सभी के लिए। पढ़ें फारसी बेचें तेल, यह देखो कुदरत का खेल, इसका अर्थ है, क्या अर्थ है कि शिक्षित होकर बेकार रहना, योग्यता होते हुए व्यवस्था के कारण निम्न स्तर का कार्य करना, विद्या का अपमान करना, फारसी पढ़े लोगों को प्रायः तेल बेचना पड़ता है। तो भाई ये चीज़ तो गलत है, option number D, option number C बिल्कुल गलत है, ऑप्शन नंबर ए भी गलत है। इस प्रश्न का बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी, यानी कि योग्यता होते हुए भी व्यवस्था के कारण निम्न स्तर का कार्य करना। चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर इकतीस की तरफ। खेत रहना मुहावरे का शाब्दिक अर्थ है। खेत रहना ये बहुत ही महत्वपूर्ण है, ऐसा कोई एग्जाम नहीं कि अगर उसमें Hindi आती है तो ये क्वेश्चन ना पूछा गया हो। बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है ये कि खेत रहना, खेत रहने का मतलब क्या होता है कि संपत्ति का बचा रह जाना बिल्कुल नहीं, इज्जत बच जाना बिल्कुल नहीं, वीरगति को प्राप्त हो जाना हाँ बिल्कुल सही बात है, शत्रु से मुकाबला होना ये भी गलत। यानी कि क्वेश्चन नंबर इकतीस के लिए राइट आंसर जो रहने वाला है वीरगति को प्राप्त हो जाना। तो आपको याद रखना ये बेहद इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि खेत रहना मतलब वीरगति को प्राप्त हो जाना। चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर बत्तीस की तरफ। कपटी मित्र किस मुहावरे का सही अर्थ है? तो आपको बताना है कि जो कपटी मित्र है वो किस मुहावरे का सही अर्थ होगा। काठ का उल्लू होना, अक्ल का दुश्मन, आस्तीन का सांप, या फिर इनमें से कोई नहीं। तो प्यारे साथियों मुहावरा को पढ़ के ही आपको पता चल गया होगा, अब कपटी मित्र मतलब आस्तीन का सांप। चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर तैंतीस की तरफ। अदृश्य शत्रु अर्थ के अनुरूप उपयुक्त मुहावरा है। मीठी छुरी, मुंह में राम, बगल में छुरी, पेट में दाढ़ी, या फिर आस्तीन का सांप। तो प्यारे साथियों क्वेश्चन नंबर तैंतीस के लिए राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि आस्तीन का सांप। चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर चौंतीस की तरफ। अवांछित संवाद अर्थ के लिए उपयुक्त मुहावरा है। अवांछित संवाद अर्थ के लिए उपयुक्त मुहावरा क्या होगा? सिर खपाना, या सिर खाना, या सिर नीचा होना, या फिर सिर पड़ना। तो प्यारे साथियों इस प्रश्न का बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर दूसरा, सिर खाना। अवांछित संवाद करना यानी कि वो संवाद करना जिसका कोई लॉजिक ही नहीं है, फालतू की संवाद करना, फालतू की बात करना, ये आते हैं अवांछित संवाद, यानी कि उस संवाद, उस वार्तालाप का जिसका कोई भी अस्तित्व ना हो। तो इस प्रश्न का बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर दूसरा, यानी कि सिर खाना। चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर पैंतीस की तरफ। कागजी घोड़े दौड़ाना मुहावरे का सही अर्थ है नकली घोड़े दौड़ाना, बहुत परिश्रम करना, व्यर्थ की लिखा पढ़ी करना, या फिर जांच पड़ताल करना। तो प्यारे साथियों कागजी घोड़े दौड़ाना मतलब कागजों में तो बहुत कुछ है, लेकिन रियल स्तर पर यानी कि जीरो ग्राउंड पर वो कुछ भी अवेलेबल नहीं है। तो बिल्कुल यानी कि व्यर्थ की लिखा पढ़ी करना, तो ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही उत्तर रहने वाला है क्वेश्चन नंबर पैंतीस के लिए। चलिए आगे बढ़ते हैं छत्तीस की तरफ।
गोद में लड़का शहर भर में ढिंढोरा मुहावरे का सही अर्थ होगा छोटे शिशु को तलाशना, अत्यधिक शरारती बालक, पास में वस्तु रहते हुए चारों ओर खोजना, छोटे बालक की प्रशंसा करना। तो प्यारे साथियों बिल्कुल यानी कि कोई चीज़ है और अगर और वो आपके पास अवेलेबल है लेकिन फिर भी आप उसको दूसरी जगह ढूंढते रहना, ये इस मुहावरे का मतलब है। यानी कि ऑप्शन नंबर सी इस प्रश्न का बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा कि पास में वस्तु रहते हुए चारों ओर उस वस्तु को खोजना। चलिए आगे बढ़ते हैं प्रश्न संख्या सैंतीस की तरफ बिना देरी किए हुए। घड़ी में तोला घड़ी में मासा का सही अर्थ है बहुत ही नाजुक मिजाज, डंडी मारने में कुशल व्यापारी, ऐसा व्यापार जिसमें एक पल मुनाफा तो दूसरे पल नुकसान, जरा सी बात पर खुश और नाराज। तो प्यारे साथियों बिल्कुल सही बात है, पल में मासा पल में घड़ी, यानी घड़ी में तोला घड़ी में मासा, यानी कि जरा सी बात पर खुश और नाराज होना, ये इस प्रश्न का बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर चौथा। चलिए आगे बढ़ते हैं अड़तीस की तरफ। अपने मरे बिना स्वर्ग नहीं दिखता का अर्थ होगा क्या होगा इसका अर्थ प्यारे साथियों? स्वयं प्रयत्न करने पर ही काम बनता है, विपत्ति में पड़े बिना अच्छा फल नहीं मिलता, प्रयत्न किए बिना वास्तविकता सामने नहीं आती, स्वयं ही सब कार्य करना पड़ता है। तो प्यारे साथियों क्वेश्चन नंबर अड़तीस के लिए जो आपका राइट आंसर होगा वो ऑप्शन नंबर ए, यानी कि स्वयं प्रयत्न करने पर ही काम बनता है, कोई दूसरा आपका प्रयत्न करे और उसका फल आपको मिल जाए ऐसा कभी नहीं होता है। चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर उनतालीस की तरफ। दुर्घटना का दृश्य देखकर नीलिमा का कलेजा पसीज गया। तो कलेजा पसीज गया का मतलब दिल बैठ जाना, हालत खराब होना, गर्मी लगना या फिर दया उत्पन्न होना। दिल पसीज गया मतलब किसी के लिए दया उत्पन्न हो जाना। चलिए तो क्वेश्चन नंबर उनतालीस के लिए राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर चालीस की तरफ। मंत्री के आने पर जनता ने उन्हें आंख उठाकर भी नहीं देखा। मुहावरे का सही अर्थ क्या होगा कि चुप रहना या जी चुराना या ध्यान तक ना देना या फिर अनसुनी करना। तो प्यारे साथियों क्वेश्चन नंबर चालीस के लिए जो आपका राइट आंसर हो जाएगा वो आपका हो जाएगा ध्यान तक ना देना, यानी कि इग्नोर करना। चलिए तो आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर इकतालीस की तरफ। महाराजा दशरथ यथा नाम तथा गुण थे, यानी कि नाम मात्र की उपयोगिता बिल्कुल गलत, जैसा नाम वैसा ही गुण। हाँ बिल्कुल सही बात है कि महाराजा दशरथ का जैसा नाम था वैसे ही उनके गुण भी थे, तो वही बोला गया महाराजा दशरथ यथा नाम तथा गुण, यानी कि जैसा नाम वैसे गुण। चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर बयालीस की तरफ कि बार बार नाक रगड़ने पर भी पुलिस ने अशोक को नहीं छोड़ा। सही अर्थ होगा क्या कि विनती करना, खुशामद करना, अधीन होना या फिर बीमार पड़ना। तो प्यारे साथियों बिल्कुल इस प्रश्न का नाक रगड़ने का आशय ये है कि विनती करना। तो क्वेश्चन नंबर बयालीस के लिए राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। चलिए आगे बढ़ते हैं तैंतालीस की तरफ। कोई काम ना करके श्रीमती संध्या दिन भर मक्खी मारा करती हैं, मतलब बेकार बैठती हैं, खाली बैठना, मक्खी मारना मतलब खाली बैठना। तो इस प्रश्न में कुछ है ही नहीं, बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर चवालीस की तरफ। ना नौमन ना नौमन तेल होगा और ना ही राधा नाचेगी, इसका अर्थ है क्या अर्थ है? काम से जी चुराना, मन लगाकर काम करना, बुरा बुरा सोचना या फिर असंभव कार्य। तो प्यारे साथियों आपको बताना है कि क्वेश्चन नंबर चवालीस के लिए सही आंसर क्या होगा। तो सही आंसर हो जाएगा यानी कि ऑप्शन नंबर डी, यानी कि असंभव कार्य, इम्पॉसिबल वर्क। इस प्रश्न का बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा प्यारे साथियों ऑप्शन नंबर डी असंभव कार्य। चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 45 की तरफ। कलई खुलना, कलई खुलना का मतलब है भेद खुल जाना, यानी कि भेद प्रकट हो जाना। तो क्वेश्चन नंबर 45 के लिए जो आपका राइट आंसर रहने वाला है ऑप्शन नंबर सी, यानी कि भेद प्रकट होना, इस प्रश्न का बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 46 की तरफ। निम्नलिखित में से लोकोक्ति चुनिए, कौन सी इसमें से लोकोक्ति है? अंक भरना, आस्तीन का सांप, कहाँ राजा भोज कहाँ गंगू तेली, या फिर तूती बोलना। तो प्यारे साथियों बताइए इस प्रश्न का सही उत्तर क्या होगा। तो जैसे कि आपको ऑप्शन सी देख के ही लग रहा होगा कि इस प्रश्न का बिल्कुल सही उत्तर रहने वाला है ऑप्शन नंबर सी। चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सैंतालीस की तरफ कि सिर उठाना मुहावरे का सही अर्थ है, क्या सही अर्थ होगा? रंग उतर जाना, भेद प्रकट करना, बहुत पछताना या फिर विद्रोह करना। तो प्यारे साथियों ऑप्शन नंबर सैंतालीस का जो राइट आंसर हो जाएगा प्यारे साथियों वो आपका हो जाएगा क्या, विद्रोह करना होगा क्या? तो बताइए एक बार सभी लोग आंसर करिए कि इस प्रश्न का सही उत्तर क्या होगा। जी हाँ बिल्कुल इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा विद्रोह करना, सिर उठाना, यानी कि बहुत ज़्यादा परेशान करना। तो क्वेश्चन नंबर सैंतालीस के लिए राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर अड़तालीस की तरफ। नई जमीन तोड़ने का चार अर्थ दिए गए हैं, सही का चयन कीजिए कि पुराने को मिटाना, लिखे हुए को काटना, अनूठा प्रयोग या फिर बड़ी लकीर खींचना। तो प्यारे साथियों बताइए इस प्रश्न का सही उत्तर क्या होगा। विकल्प तो आपके सामने हैं ही, तो जल्दी से बताइए। तो इस नई ज़मीन तोड़ने का मतलब ये होता है कि कोई नया एक्सपेरिमेंट करना, अनूठा प्रयोग करना, नया प्रयोग करना। तो ऑप्शन नंबर सी इस प्रश्न का बिल्कुल सही उत्तर रहने वाला है। चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर उनचास की तरफ। सोने में सुगंध मुहावरे का सही अर्थ है कि सुंदर वस्तु में और गुण होना, सुगंध से युक्त आभूषण, सुंदर आभूषण या फिर सुगंधित सोना। तो प्यारे साथियों ऑप्शन नंबर ए इस प्रश्न का बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा कि सोने में सुहागा, ने जैसे हम बोलते हैं सोने में सुहागा, यानी कि एक तो वो चीज़ पहले से ही अच्छी थी और उसमें एक नया गुण उत्पन्न हो जाना और वो भी बहुत ही अच्छा। तो क्वेश्चन नंबर उनचास के लिए जो आपका राइट आंसर हो जाएगा सुंदर वस्तु और उसमें ऊपर से एक और गुण। तो क्वेश्चन नंबर उनचास के लिए राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए। चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर पचास की तरफ। अपना हाथ जगन्नाथ का अर्थ है क्या है? मनमानी करना, अपना हाथ पूजनीय होता है, अपने आप से काम करना ही उपयुक्त होता है, या फिर अपने हाथ से दान करना। तो प्यारे साथियों अपना हाथ जगन्नाथ का मतलब यह है कि अपने आप से काम करना ही सबसे उपयुक्त होता है। तो क्वेश्चन नंबर पचास के लिए जो राइट आंसर हो जाएगा वो आपका ऑप्शन नंबर सी इस प्रश्न का बिल्कुल सही उत्तर रहने वाला है। चलिए प्यारे साथियों श्रृंखला में जुड़ने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। एक प्यारा सा कमेंट करके आपको बताना है कि श्रृंखला आपको कैसी लगी। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करिए। और हाँ, आवश्यक सूचना कि जो भी हमारे यूट्यूब चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। चलिए श्रृंखला में जुड़ने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। RPMBRIDGE YouTube channel में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। धन्यवाद।